टीम इंडिया की तेज गेनबास मुहम्मद शमी को कोलकता पुली से तब अस्थाई राहत मिली जब उन्हें तीन घंटे की पूश्ताच के बाद इंडियन प्रीमेर लीग में उनकी फ्रैंचाइजी दिली देविल से जुढने की अनुमती दी गई उनके पत्नी द्वाराओं के खिलाफ घरेलु हिंसा और विया भीचार के कई मामले दर्श किया जाने के बाद कोलकता पुलिस ने शमी को समन भेजा था उन्हें 16 अपेल को इटन गार्डिन्स में कोलकता नाइट ड्रैडर्स के खिलाफ दिली के आईपिल मैच के बाद कोलकता में रोख लिया गया था सायूक्त पुले सायूक्त प्रवीन तिरपाधी ने बद्रकारों से कहा कि हमें शमी के अपनी आईपिल टीम से जूने में कोई अपत्ती नहीं है लेकिन अगर जरूरत पड़ी तो हम उन्हें दोबारा बुलाएंगे शमी से करीब तीन घंडे तक पूश टाच की गई तिरपाधी ने कहा कि हम उन्हें कभी भी बुला सकते हैं लेकिन इस समय हमें ये जरूरी नहीं लग रहा है वो इस मामले में पूरी तरह से सही योग कर रहे हैं पता चला है कि शमी बैंगलूरू में अपनी टीम से जोनने के लिए रवाना होंगे जहां उन्हें विराध कोली की अगवाई वाली टीम के खिलाव 21 अप्रेल को मैच खेलना है शमी ने मीडिया से बात नहीं की और उन्हें पुलिस मुख्याले के इन गेट से निकाला गया जबकि मीडिया कर्मी और कैमरामेंट से आउट गेट बर उनका इंतजार करने को कहा गया था इस टीवी नियूज के लिए निहास खान की रिपूर्ट